अज हमारे साथ मुंबई बाग में मौजूद हैं साबुसिदी के प्रोफेसर आतिफ दफेदार जी आज ये शिवाजी महराच के हिस्ट्री के स्कोलर है प्रोफेसर है आप समविदान की इन्होंने समविदान क्या है सविदान का हमारा कैसा है सविदान ने बाबसाइब डक्टर मेंटर ने हमें क्या हग दिया उसको समझाने के लिए वो क्लासे चलाते हैं आई ये मुंबई बाग आए इन्होंने यहां हमारी बहनों को सविधान के बारे में बताया नर्सी के बारे में बताया और ये जो कुछ चल रहा है उसके बारे में यहां के अच्छा बहनों को मोटिविट किये आईए हम उनसे खुछ जाना जाते हैं दफेदर जी से के और ये सरकार का CAA और NRC लाने का जो सबसे बड़ा मकसद है वो ये है कि भारत की एक बहुत बड़ी आबादी जो के SCST और OBC की है मैनौरिटीज की है उनको मतदान के अधीकारों से वंचित करना है मतदान अधीकार उनका च्छीन लेना है ताकि इस देश में बाबा सब अं मनुस्मूरूती लागू हो जाए इसलिए ये सिब दिखावा है CAA और NRC का जो असल एजेंट है इसे देश को मनुस्मूरूती का राज जलाने का जो ब्रहमन रास्ट है उस पर काम करना है दफेदर जी एक सावाल है जो पुझी वादी चल रही है इसके बारे में आप क्या सरकार बनी थी तो उन्होंने कहा था कि मैं देश बिकने नहीं दूंगा और जुकने नहीं दूंगा लेकिन हम लोग देख रहे हैं कि जितनी बड़ी बड़ी सरकारी कंपनियां हैं एक के बाद एक एक बाद एक बिकने लगी है और पुरे विश्व में भारत का सर बार बार जुकने भी लगा है उसका एक अच्छा नमोना जो आज कल ट्रम्प आने वाले हैं किस तरह से घरीबी को छुपाया जा रहा है और सारी दुनिया में भारत की नाक कटाई जा रही है और रहा सवाल पूंजी वादी का तो आप ये समझ लीजिए के जितनी फायदे की कमपनिया हैं वो भी बेची जा रही है एर इंडिया के लिए खुद प्यूज गोएल ये कहते हैं कि अगर मैं मिनिस्टर नहीं होता तो मैं खुद ही एर इंडिया को खरीद लेता ये सारी चीज़े बहुत ही इस परस्ट रूप से हमको ये बताने के लिए काफी हैं कि भारत की जितनी कमपनियां सरकारी हैं उन सब को बेचा जा रहा है और इसलिए बेचा जा रहा है ताके इसमें से पुरा आरक्शन खतम हो जाए रिजर्वेशन खतम हो जाए और प्राविटाइज़ेशन के जरीए पुरे देश की कमपनियों को बेच कर गिंती के जो उंगलियों पर गिरे जाने वाले जो इंडिस्टियालिस्ट हैं उनको सा का असल मालिक बना दिया जाए और पुरे देश को गुलाम बना दिया जए के बारत की सारी कमपणियों को बेचा जा रहा है जितनी भी कमपणिया्खे और फिर से एक बार भारत को गुलाम मनाने की कोशिश की जा रही है हमारे साथ अब्दुलवारी साहब है मैं उन से जाना है ता हूँ जो यह जो ट्राम्प आ रहा है और काफी करोड़ों का खर्चा हो रहा है और एक तरफ तो कई करोड़ लोगे की नोगरियों का सवाल है और बेरोजगारी इतनी है और सारी कमपनिया बेची जा रही है और बैंक करेपसी कितनी खतम हो चुकी है हिंदुस्तान की पूरी आर्थ रुस्ता बिगर चुकी है अब्दुलवारी साथ पहले भी मैंने एक बात कही थी आद भी मैं कहा रहा हूं कि यह जो वक्त है यह NRC और CA का नहीं है अभी सर ने पूरी बाते बता दी उनको चाहिए था कि जो हिंदुस्तान की जो आर्थिक इस्तिती है उसके उपर वो काम करते गरीबी पर काम करते जो अनिम्पलाइमेंट है उसके काम करते नए नए रोजगार के जराय वो देते मगर अब इन्होंने एक नया रूट ले लिया है सर ने जो बताया उसके उससे मैं मुतफिक हूँ कि यह गौर्णमेंट बीजेपी की चलतो रही है इंडिया में मगर इसका रिमोट कंट्रोल जो है वो इसराइल के हाथ में और इसराइल वहाँ से बैढ़ कर अपनी पॉलिसी का इंप्लिमेंट जो है वो इंडिया में चला रहा है और यह जो शाहिन बाग के इस तरह जो हमारे पूरे देश में हो रहे है यह एहतिजाज इस बात की तरह बिशारा करते है कि अब यह देश चुपनी बैठेगा आज अपोदिशन खत्म हो चुका है आप यह देखिए कि हमें उम्मीद थी कि यह जो बिल है यह जाके कहीं न कहीं राजे सभा से भी बिल पास हो गया इससे साब जाहिर है कि अब हमारे देश के अंदर जो हुकमत जो कर रही है सत्तादारी पक्ष है उसके सामने विपक्ष नहीं है मगर मैं आपके माद्यम से कहना चाहता हूँ कि जनाब माने नहीं मोदी जी जनाब गरे मंत्री जी जितना बड़ा विपक्ष वहां बैठा नहीं है परलिमेंट में आज उससे बड़ा विपक्ष जो है आज रोड पे आ चुका है और आपके सामने एक बड़े विपक्ष की लड़ाई है और आप ध्यान लखना कि अगर आपने अब एची जा रही है तो अब्दुलबारी साब का कहना है कि ये इस्राइल की रिमोट वाली हुकूमत है तो अब्दुलबारी साब ये जो आपने कहा है कि इस्राइल वाली रिमोट वाली हुकूमत है तो ये कैसे आपने कहा दिया और ये हिंदुस्तान में ये जो NRC CAA क्यों लाया गिया और यो बेरोजगारी और इतना बुरा माहुल चल रहा है क्या हो रहा है देखे बाबा सब अमबेडगर जी ने जो समिदान दिया है उसमें हिंदु, मुसल्मान, सीख, इसाई तमाम लोगों को इकवल उन्होंने दर्जा दिया है अब इतने हमारे भाई, हिंदु भाई के इसमें नहीं जाएंगे, के इसमें दलिद भाई नहीं जाएंगे, के क्रिशन भाई नहीं जाएंगे, सीख भाई नहीं जाएंगे, पंजाबी भाई नहीं जाएंगे तो ये एक उन्होंने खाले एक वो ला लिया कि हम CA में मुसलमानों को नहीं लेंगे ये डिवाइडन रूल की जो इनकी पालुसी है ये हिंदुस्तान की पालुसी नहीं है ये पालुसी वहाँ से आई है जिसका मैंने भी नाम दिये है इस्राइल से तो ये तो साहिब जाहिर है ना कि आप डिवाइडन रूल की फिर से पालुसी लाना चाहते हो कितने आज हमारा दलिद भाई भी ये कह रहा है सिख भाई कह रहा है हमारे जो पीसफूल जो हमारे हिंदु भाई है वो भी कह रहे है कि ये सब के लिए नर्सी है सब इसमें जाएंगे हमारे जो पुलिश डिपार्टमेंट के लोग जो महारश्टा में यह यह प्रोटेस के लिए जो 24 गंटा डूटी दे रहे हैं कल क्या उनको नर्सी के लिए नहीं जाना पड़ेगा हमने आपने हमसे ओट लिया आपने हमसे सरकार बनाई तो यह जो सरकार बनी यह भी डाउटफूल हो गई तो इनको यह चाहिए कि राश्पातिश शासन लगाए उसके बाद वो अपना नर्सी करे उनके उपर भी लागव है जितने उनके मुखिमंत्री यह उनका नर्सी करे जितने उनके MP जे उनका NRC करे उसके बाद हम NRC के लिए तैयार हैं उसके बाद वो NRC होने के बाद जो आपको हिंदुस्तान का नागरिक मिले उससे आप वापीस एक election करवा कि अपनी government बना लो आप अगर इनको शहरियत देना ही है तो सबसे पहले अपनी शहरियत दे राश्वर्दी शाचन लगाए और फिर NRC करें मैं सलीम सिद्धी की कैमरा मैं अली के साथ AVP News थैंक यू शुक्रिया दफिदार जी शुक्रिया थैंक यू